Hello Guys, I am Vishal. Welcome to basic electrical engineering. Guys, in this video we will discuss biogas plant. So guys, in this video we will cover topics the biogas, construction of biogas plant, working of biogas plant, advantages and limitations of biogas plant. So guys, first we will discuss what is biogas. Biogas is a gas which is produced due to the decomposition of the plant waste, animal waste, or any bio waste in the absence of oxygen. सब कर जो हमारे वेस्ट होता है प्लांट वेस्ट अनिमल वेश्च 9th stop facts रखा जाता है तो के जो डिकंपोजिशन प्रुसेस के बाद voor को catch chills hootी है वो की बैए जोंगिए reason is a mixture of four gases illegal hydrogen hydrogen लेक्टिशन चैया जो कर लेक्टिशन गाटतव इसको टुम मीघचम खरेंटिय तो चना करते हैं तो प्रकृष प्रकृष के लिए भी यूस करते हैं और विलेचिशिति को यूस करते हैं। तो इसमें कोई भी smoke नहीं निकलता, यह काफी सारे इसके advantages होते हैं हमारे biogas के, अब biogas कैसे हमारे produce की जाती है, वह हम देखते हैं, यह है कुछ biogas का construction, biogas plant का construction, अब यह जो plant है, काफी सारे आपके biogas का plant होते हैं, different names होते हैं, तो गाई यह जो आपका plant है, यह है, fixed dome type structure biogas plant, fixed dome structure type biogas plant, इसमें क्या होते हैं, यह आपका ground level के अंदर, आपका plant है, इतना construct किया जाता है, वह जिसका structure होता है, dome-like structure होता है, इसलिए इसको बोलते है, fixed dome type structure biogas plant, अब इसमें क्या होता है, यह जो आपका blue part देख रहा है, इसको brick के तुरू है, हम इसको construct करते हैं, simple में क्या है, guys, कि जो इसकी working है, इसमें हम जो हमारा mixing tank है, इसके अंदर slurry डालते हैं, slurry क्या होता है, वो होता है, mixture of cowden cang plus water, तो जैसी यह आप इसको इसके अंदर डालते हैं, अब जो काई digestive tank है, आपका, यह seal type structure होता है, इसका means इसके अंदर कोई भी oxygen present नहीं होती है, अब oxygen present नहीं है, इसके अंदर बट इसके अंदर क्या है, कि anaerobic macro organism जो है, वो present होते हैं, जिसकी वेसे जो है, decomposition होना start हो जाता है, इसके अंदर, और इसकी वेसे क्या होता है, इसको हम अपने pipe के तूर अपने use में ले सकते हैं, अब जो कि हमारा waste है, वो इसके outlet chamber के तूर होता हुआ है, हमारा overflow tank के अंदर आता है, अब जो overflow tank में जो material बसता है, इसके जो property होती है, यह act करता है as a manure, अब जो हमारी villages होते हैं, इसके अंदर खेत होते हैं, इसके अंदर क्या होते हैं, जो field के अंदर हम इसको manure को डालते हैं, यह क्या अदर productivity बढ़ा देता है, हमारी crop की, जो fertility as a fertilizer भी act करता है आपका उसको, जो हमारी manure है, इसके भी काफी सारे advantages है, जो हमारी overflow tank है, जो इसके अंदर manure है, उसमें भी काफी सारा nitrogen and phosphorus present होता है, जो कि जो हमारी soil की fertility है, वो increase कर देता है, जो कि यह था हमारा bio gas plant का concept, अगर इसके advantages देखें guys, एक quick view में, तो जो हमारे advantages है, काफी सारे advantages है, जो कि 75% जो gas होती है, वो methane होती है, जो कि जो कि जब हम इसको बन करते है, तो कोई भी smoke produce नहीं करती है, इसकी calorific value भी high होती है, जो इसको हम light के लिए, और जो electricity production के लिए भी use करते है, bio gas को, जो इसका bio gas plant का जो waste होता है, वो भी हमारे use में आ जाता है, as a manure, जिसके पास जादा nitrogen और phosphorus होता है, जो कि हमारे fertility बढ़ा देता है, soil की, और जो हमारे bio gas plant है, जो safe method है, हमारे disposal of waste को dispose करने का, तो कि यह था bio gas का concept, अगर वीडियो चल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें, अगर आपका कोई भी topic से related doubt है, या आप किसी particular topic पर वीडियो चाहते हैं, electrical से related, तो आप हमें comment कर सकते हैं, thank you.